नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Piyush Zaveri और आज हम सीखेंगे English text book standard ten unit number five playing with fire, आग के साथ खेल, पार्ट वन। दोस्तों, आग और पानी के साथ खेलने में खतरा है, लेकिन सावधानी रखकर उसके साथ खेला जाए और योग्य ट्रेनिंग ली हो तो खेलने की मजा ही अलग है। इस यूनिट में हम आग के साथ खेल यानी प्लेइंग विथ फायर की बात करेंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले एक जरूरी सूचना, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बाजू में दर्शाए हुए बेल आइकॉन को भी प्रेस करें, जिससे कि आने वाले नए वीडियोस की जानकारी आपको नोटिफिकेशन से मिलती रहे और इसी प्रकार नियमित रूप से आप पढ़ाई कर पाओ। ओके, और वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें ताकि वे लोग भी इस प्रकार से वीडियो का अभ्यास कर पाए। ओके, तो शुरू करते हैं unit number five playing with fire, आग के साथ खेल, part one, playing with fire, आग के साथ खेल। One of our favourite festivals in India is Deepavali और Diwali as it is known in the north. Bharat में हमारे पसंदीदा त्योहारों में से एक दीपावली या उत्तर में जो दिवाली के नाम से जाना जाता है। There is nothing to match the excitement when crackers go off in the night sky with a loud bang and a brilliant shower of colors. बड़े धमाके के साथ और तेजस्वी रंगों के फव्वारों के साथ रात को आसमान में जब पटाखे फूटते हैं तब जितनी उत्सुकता होती है उसकी तुलना और किसी से हो ही नहीं सकती। Many of us might wonder how these fireworks are made. हम में से कई शायद ये सोचते होंगे कि ये पटाखे कैसे बनते होंगे and what goes into them, और उसमें क्या होता होगा। The physics and chemistry of fireworks is as interesting as the sound and the light they emit.
पटाखों का भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान उसकी आवाज़ और उत्पन्न होने वाले प्रकाश जितना ही दिलचस्प है। The science of fireworks is technically called pyrotechnics from the Greek word. पटाखों का विज्ञान कलात्मक रूप से पायरोटेक्निक्स के नाम से जाना जाता है, जो एक ग्रीक भाषा का शब्द है। Pyre meaning fire and technics meaning an art. Pyre का अर्थ फायर यानी आग होता है और टेक्निक्स का अर्थ कला होता है। Pyrotechnics includes not only fireworks but also a whole range of devices. Pyrotechnics में सिर्फ पटाखों का ही समावेश नहीं होता है, बल्कि साधनों की यह एक विशाल श्रेणी है that use similar materials and principles from safety matches that we use every day to solid fuel rocket boosters of the space shuttle, जो समान पदार्थ और सिद्धांतों का उपयोग करते हैं। दिया सलाई जिसका हम हर रोज उपयोग करते हैं, वहां से लेकर अंतरिक्ष यान में solid booster rocket, solid fuel rocket boosters में उपयोग में लिए जाने वाले ईंधन तक उसमें पदार्थ और सिद्धांत एक समान होते हैं। यानी दियासलाई से लेकर बूस्टर रॉकेट के ईंधन में पदार्थ और सिद्धांत एक समान उपयोग में लिए जाते हैं। The household matches is considered a special pyrotechnic device. घर उपयोग में लिए जाने वाली दियासलाई एक विशिष्ट प्रकार के पायरोटेक्निक का साधन है। As all the pyrotechnic effects, heat, smoke, light, gas and sound are present in it. उसमें पायरोटेक्निक की सभी असर मौजूद है, जैसे गर्मी, धुआं, प्रकाश, वायु और आवाज।
Some historians say that, कुछ इतिहासकार कहते हैं कि black powder, the basic material used in fireworks, was invented in India. कुछ इतिहासकार कहते हैं कि ब्लैक पाउडर पटाखों में उपयोग में लिए जाने वाला मूलभूत पदार्थ भारत में खोजा गया था, यानी पटाखों में उपयोग में लिए जाने वाले काले पाउडर की खोज भारत में हुई थी। Sukranti, written more than 2000 years ago, has reference to weapons similar to guns and projectile weapons. 2000 वर्ष पहले लिखे गए शुक्रांति नाम के ग्रंथ में बंदूक और तोप जैसे शस्त्रों का वर्णन है। हाउएवर, फिर भी the Chinese are generally considered the pioneers of pyrotechnics. फिर भी पायरोटेक्निक्स के संशोधक के रूप में सामान्य रूप से चीन को गिना जाता है। They are said to have developed the black powder more than 1000 years ago. 1000 वर्ष पहले उन्होंने ब्लैक पाउडर विकसित किया था, ऐसा कहा जाता है। It took at least 200 years for the knowledge to spread to the West. पश्चिम में इस ज्ञान को फैलाने में कम से कम 200 साल लगे। And it was only 1242 that an English monk, Roger Bacon, revealed the formula for black powder. और 1242 में एक अंग्रेज साधु रोजर बेकन ने ब्लैक पाउडर की फॉर्मूला यानी ब्लैक पाउडर बनाने का तरीका घोषित किया। He considered it such a dangerous substance that he wrote of it in a code language. वे इस पाउडर को इतना खतरनाक पदार्थ मानते थे कि उन्होंने उसके बारे में सांकेतिक भाषा में लिखा। The basic formula of the black powder और gun powder Has remained unchanged for centuries. Black powder या घन पाउडर बनाने का आधारभूत तरीका सदियों से किसी भी प्रकार के परिवर्तन बिना का है, यानी उसमें कई सालों से कोई भी प्रकार का परिवर्तन नहीं हुआ है। It is a blend of potassium nitrate, charcoal and sulphur in the ratio of 75, 15 and 10 by weight. यह पोटेशियम नाइट्रेट, चारकोल और सल्फर का 75, 15 और 10 के प्रमाण अनुसार वजन का मिश्रण है। It is almost the perfect combination as it is. यह करीब निश्चित प्रमाण वाला मिश्रण है। And no further improvements or alternation need to be made. और इसमें किसी भी प्रकार के सुधार या परिवर्तन की आवश्यकता नहीं है। Experts say that this might be the only chemical product still using the same age old proportions and manufacturing techniques. निष्णातों का कहना है कि शायद यह एकमात्र ऐसा रासायनिक उत्पादन है जिसमें अभी भी उसी प्रकार की पुरानी पद्धति और पुराने प्रमाण में इसका उपयोग होता है। यानी बनाने का जो तरीका है वो भी पुराना है और उसमें जो पदार्थों का उपयोग होता है उसका जो प्रमाण है, रेशियो है, वो भी वही पुराना रेशियो है।